सबी सम्मानित करांतेकारी साथ्वियों को अखिल भारतिय भीम सेना की तरफ से और आपके भायजी नवाब सत्पाल तवर की तरफ से करांतेकारी जय भीम जय भारत नीला सलाम जय समिधान साथियों आपके साथ लाईव मुखाती भम हुए हैं एक मैटर को ले करके जिसके उपर आप सभी की निगाहें टिकी हुई थी सबसे पहले तो आपका जो प्यार मिला आपका जो साथ मिला उसके लिए मैं आपका भार परकट करता हूं सभी का साथ ही भौती सौट ब्रीफ में मैं बता देता हूं 2 अप्रेल 2018 को पुरे भाहुजन समाज ने भारत बंद करने का काम किया था जो की मान्य सुप्रीम कोट के उस तुगलकी फर्मान के विरोध में था जिसमें SCST Act को निस्परभावी बना दिया गया था साथियों पुरे भाहुजन समाज ने अपनी ताकत इस सरकार को दिखाई और केंदर सरकार मोधी सरकार अध्यादेश लाने पर मजबूर हो गई थी ये जीत आपकी थी आप सब की जीत थी ये बावसाब डॉक्टर अमबेड कर जी की समीधान की जीत थी और आप लोगों ने जो अपनी ताकत का एसास कराया इस सरकार को भी अंदाजा लग गया कि भाहुजन समाज जो मूलनिवासी समाज है उसके हक अधिकारों को छीनना कितना घातक साबित हो सकता है पुरा भारत जब बंद कर रहा था ये भाहुजन समाज तो उसी भीड में कही अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ने की कोशिस कर रहे थे आपके भाया जी नवाब सत्पाल तवर भी और सभी जो साथी आमारे साथ उस वक्त मां मुझूद थे हर्याना के गुड़गाओं की बात कर रहा हूँ हर्याना के गुड़गाओं में पूरे बाजार को बंद कराया गया था और हाईवे पर तमाम साथी जो पहुंचे थे उससे हाईवे का जो ट्रैफिक ता वो भी अवरुद हुआ था लेकिन साथियों मेरे दोस्तों किसी भी तरह की कोई भी हानी नहीं होने दी प्रब्लिक प्रॉपर्टी को कोई भी नुक्सान नहीं पहुंचाया जिसका जसाब ने भी कफी अच्छे स्वागत किया है और उस वक्त में जब पुलिस एक तरफा बात कर रही थी सरकार के दवाब में चल रही थी उस वक्त में हाई कोट में हाई कोट में तो अब गए हैं लेकिन उस वक्त गुडगाओं सेशन कोट में अप्रेल के महिने में 2018 में ही एंटिस्पेटरी बेल अप्लिकीशन दाखिल की थी भाया निल तवर जी की तरफ से और आपके भाया जी नवाब सत्पाल तवर की तरफ से लेकिन यहाँ से खारिज कर दी गई थी वुडगाओं पुलिस का कहना था कि हम लोग एंटिनेस्लिस्ट लोग हैं हमारे उपर देश द्रों के मामले दर्ज हैं अन्य राजों में कई-कई मुकदमे दर्ज हैं इस तरह की बात की गई थी बेल खारी जो गई थी इसके बाद पुलिस का भी किसी तरह से कोई दवाब नहीं आया लेकिन जैसे ही ये C.E.N.R.C. N.P.R. काला कानून आया हमने से खिलाफ विरोध सुरू किया जब आरक्षन पर चोट पहुंचाई सुप्रिम कोट के दुवारा तब हमने आरक्षन समाप्त करने के खिलाफ जो हमने अंदोलन की रूप रेखार लिखी आगे किये तब ये सरकार दुबारा से दवाब डालने कोई फरक नहीं पड़ता मिशन में चलते हुए अगर जेल भी जाना पड़े तो कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि गए भी है मिशन में कल जेल भेजते आज जेल भेजते सरकार तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा साथियों लेकिन जिन सैकडो साथी ऐसे थे जिनकी हमारी वज़े से जमानत नहीं हो पाती जो गुडगाओं के साथी थे और गुडगाओं से अन्य इलाकों के भी साथी थे जो गुडगाओं में रहते हैं गुडगाओं में जॉब करते हैं वो भी इस अंदुलन में सामिल थे तो उनकी उपर जो तलवार लटकती उनका भविशे खराब हो सकता था उनके पढ़ाई खराब हो सकती थी उनका नोकरी पेशा खराब हो सकता था इस कारण से भाया निलतवर जी को और आपके भाया जी नवाब सत्पालतवर को यानि कि मुझे एंटिस्पेटरी बेल हाई कोट में दाखिल कर पड़ी लेकिन मानिय जद सुधी पाहुवालिया जी के पास में वो गई उन्होंने जुड़ते ही हमसे उस एफिडेविट की मांग की उन्होंने कहा जद साब ने कहा कि हम आप लोग एफिडेविट दें की भविशे में कभी भी परदशन ना करेंगे जिस पर हम लोग वीडियो भी जारी करके आपको सुचित किया था बताया था आप सभी का प्यार मिला साथ मिला और भाया निलतवर जी की जमानत 26 फरवरी को अप्रूव की साथी गुरुगुराम पुलिस ने मेरी अगरिम जमानत याचिका का विरोध करते हुए कहा कि नवाब सत्पाल तव को कहा कि जशाब हम सोइल एक्टिविस्ट हैं हम समाझी कारिये करते हैं इस पर जशाब ने पुलिस से जवाब अगा तो पुलिस ने जमानत का विरोध किया तो जशाब ने पुलिस को साफ तोर पर नवाब सत्पाल तवर आप प lineup का ये। नतीजन हमने हाई कोट के सामने अपने समाजी कारियों का पूरा ब्योरा रखा जो की न्यूज वगएरा के मादेम से कुछ पॉर्टल्स पे न्यूज आई है उसमें आपने पढ़ लिया होगा और कुछ अख़वारों में कल न्यूज आएंगी उसमें आप पढ़ सकते हैं मैं अपने मूँ से नहीं बता सकता मैंने पहले भी यही कहा था कि मैं समाजी कारियों यतने अंगिनत है जिनको गिना नहीं जा सकता लेकिन जो कंप्यूटर में अपडेट होते हैं लगातार जो भी किया जाता है वो कंप्यूटर में लगातार कंप्यूटराइज किये जात और बकायदा इसकी फाइलें जो होती हैं वो भारत सरकार के पास भी जमा कराई जाती है क्योंकि ये सोशल वर्क जो रजिस्टर और्गनाइजिशन के दुवारा कराया जाता है या किया जाता है ये मैंडेटरी होता है कि एवरी एर हम अपने किये गए सबी कार्यों की रिपो एफिडेविट जो मांगा गया था उसके खिलाफ तो चीफ जस्टिस साब का धन्यवाद वैक्त करते हैं कि उन्होंने केस को ट्रांसफर किया और जस्टिस राजमुहन सिंग जी के पास में ये केस ट्रांसफर हुआ उन्होंने जाते ही सबसे पहले अनिल तवर जी को जमान जो किये गए है ये कारिये वास्तों में काबिले तारीफ है कमेंट सुनकर जस्टाब का बहुत अच्छा लगा और उन्होंने एंटिस्पेटरी बेल मुझे दी इस पर मैं पूरे समाज को पूरे भावजिन समाज को जिन भी साथियोंने मुझे सयूग किया मुझे सुना मे अच्छन था उनका उसके खिलाब जो आवाज उठाई ये आवाज भी आपने जन जन तक पहुंचाई मैं आपका दिल से अभार प्रकट करता हूं सादुवाद करता हूं आपका जितने साथि मुझे देख रहे हैं सुन रहे हैं विश्वास जितने का काम आपके भाया जी नवाब जत्पालतवर ने ही नहीं किया विश्वास जीतने का काम आप सबनी भी किया है आप मिशन के लोग हैं आप मिशन से जुड़े हुए मेरे साथी हैं मैं दिल से बहुत प्यार करता हूं अपने समाज को साथी पूरे देश को भी चाये वो किसी भी काष्ट से हैं किस लिए किसी भी संगठन से, किसी भी संस्ता से, individual है, missionary साथी है, या कहीं भी कोई भी नोकरी पेसा साथी है, कोई भी student है. जिस भी लेवल पर उन्होंने social media से मेरा साथ दिया इस मोहिम में, और हमारा साथ्य अभिम सेना का साथ्य भाया निल जी का साथ दिया, हम दिल से आपका सभी का आभार परकट करते हैं और आभार परकट करते हैं मानिये जसाब राजमुहन सिंग जी का जिनोंने हमें एंटिस्पेटरी बेल दी और जो साथी अगरिम जमानत याचिका के लिए और अपनी बेल करवाने के लिए जिनके पास पुलिस लगातार संबन भेज रही है वो जो वेटिंग लिस्ट में थे हमारे बिना उनकी जमानत नहीं हो सकती थी क्योंकि हमारी जमानत ओल्रेडी सेशन कोट गुडगाम ने खारिज कर दी थी इसलिए उनकी बेल नहीं हो सकती थी हमारी वज़े से उनकी बेल अठकी हुई थी अब वो अपनी जमानत करा सकते हैं उनके लिए रास्ता आसान हो गया है इसके लिए हम मान्ये जस्साब आईकोट चंडेगड के जस्साब राजमहन सिंग का भी आभार परकट करते हैं और आभार परकट हम उन जस्साब का भी करते हैं जिन्होंने हमें जमानत नहीं दी थी और उन्होंने एफिडेविट की मांग की थी सुधी पाहोवालिया जी उनका भी हम अभार प्रकट करते हैं कि कम से कम आपने एफिडेविट मांगा तो पुरे देश ने इस बात को देखा कि जजिस भी जो हैं जो हाई कोट के हो या सुप्रीम कोट के हो जज भी कभी कानून के दाइरे से बाहर नहीं हो सकते कभी भी समिधान के दाइरे से बाहर नहीं हो सकते जो जजिस हैं वो भी नहीं हो सकते बस आवाज उठानी के जुरुत है आवाज उठानी चाहिए और वो आवाज उठाई गई आप सभी के माध्यम से मेरे साथियों ने मैंने एक बात और मैं आपको बदा देता हूँ कि मैंने कुछ नहीं किया साथियों जो किया है आपने किया है ये बात आज की नहीं है सपना चोधरी के मुआमले से आप मुझे देख रहे हैं लगातार इससे पहले से बहुत सारे साथी जो मुझे से परसनल जुड़े हुए है वो मुझे लगातर देख रहे हैं संगर्स को सलाम करते हैं उससे कहीं ज़्यादा मैं आपके संगर्स को और आपको सलाम करता हूं जैभीम निला सलाम करता हूं अभिवादन करता हूं कि आपने हर वक्त साथ दिया है चाहे वो फरिदाबाद में जब पुलिस ने मुझे जेल भेज दिया था तब भी आप सभी ने साथ दिया फरिदाबाद के साथियों ने भी दिन रात डट कर मेरा साथ दिया सायोग किया गुडगाओं के सोना के साथी थे और अन्य शेतरों के साथी थे सभी का नाम नहीं ले पाऊंगा और नहीं सभी शेतरों का नाम ले पाऊंगा उस वक्त भी साथ दिया और मुझे जेल से बाहर निकालने का काम किया उन तमाम वकीलों की टीम का मैं आभार प्रकट करता हूँ जिन्होंने सुरू से लेकर के आज तक मेरी मदद की है कभी उन्होंने पैसा नहीं देखा स्रफ मिशन देखा है कभी किसी तरह के फीस की डिमांड उन्होंने नहीं की उन्होंने हमेशा अपने प्यार प्रेम सायूप की डिमांड की है उन सभी का अभार पर कट करता हूँ क्योंकि जब इनसान खुद जेल में चला जाता है तो आसरे रहता है अपने समाज के वकीलों के उपर उन सभी का मैं अभार पर कट करता हूँ और ये संगर्ष जो है ये मुझे होसला देता है आप सभी का प्यार मैंने आपसे कुछ नहीं मांगा कभी भी हमेशा कही है यही बात कि बाबा साहब डोक्टर भीमराव अंबेडिकर जी के अनुकमपा से हमें सब कुछ मिला है हमारे माता पिता ने हमें पढ़ा कि बाबा साहब के जो सबसे पहला नाराता सिक्षित बनो के सपने को पूरा किया है कि हमें पढ़ाया है और आज हम इस काबिल हैं मैं अपने माता पिता को भी धन्यवाद वक्त करता हूँ कि हर मुश्किल की गड़ी में वो मेरे साथ खड़े रहते हैं सभी को मेरा आभार है दिल से मेरे सपास वो सब्द नहीं है जिससे मैं आप सभी का आभार और साधुवाद और धन्यवाद परकट कर सकूँ लेकि बस यही कहूँगा कि मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए ना ही किसी परकार का आपसे कोई डिमांड नहीं मेरी कभी भी और ना ही आज तक रही किसी भी तरह की चाहे वो किसी भी रूप में हो मैंने आपसे मांगा है तो सिरफ प्यार प्रेम मांगा है साथ मांगा है वही है आपका प्यार प्रेम साथ कि आज तक जितने भी मेरे उपर जान लेवा हमले हुए है मेरा बचा हुआ है उनको भी सजा होगी मामले मुकदमे कोट में चल रहे हैं और गवाईयां भी हुई हैं आगे भी हुँगी उनको भी सजा होगी तमाम तरह के मुकदमे जो आज तक मैंने दाखिली किये हैं कभी किसी में पीछे नहीं अठे और आज समाजी कारियों का रिकॉर्ड कोर्ट में बोला समाजी कारिये के रिकॉर्ड ने आज कोर्ट में गवाई दी ज़साब भी बहुत खुस हुए ये सब आपकी ताकत है हमारे भहुजुन समाज की ताकत है ये सब बाबा साब डुक्टर अंबेडकर जी के समीधान की ताकत है और आज मैं जो कुछ हूँ साब कासिराम की वज़े से हूँ आज मैं जो कुछ हूँ बाबा साब अंबेडकर जी के वज़े से हूँ हमारे रहबर हमारे गुरु जितने भी हुए है चाये गुरु रविदास जी हो गुरु नानक देव जी हो चाये गुरु कबिर्दास जी हो तथागत गोतम बुद जी हो मैं उनकी वज़े से हूँ फैरिस्ट इतनी लंबी है लिश्ट इतनी लंबी है कि बोलते बोलते पूरी रात हो जाएगी हमारे महापुर्सों ने जो हमारे लिए संगर्स किया है और सबसे बड़ी एक बात और मैं आपको बता दूँ आज मैं जो कुछ हूँ तो भेन मायवती जी की वज़े से भी हूँ क्योंकि बहन मायवती जी ने उतर प्रदेश में चार चार बर सरकार बना कर भहुजन समाज की ताकत का एसास कराया है हमें होसला दिया है हमें हिम्मत दिया है हमें समाजिक तोर पर लड़ने के लिए जो प्रेणा मिली है उसमें भेन जी की भी एक एहम भूमी का है भेन मायावती जी की भी भेन मायावती जी भला ये राजनितिक पार्टी चलाती हो लेकिन उन्होंने जो एक प्रेणा स्रोत की भूमी का अदा की है जो एक आयरल लेडी की भूमी का अदा की है जो हमारे समाज के लिए भाउजन समाज के लिए जो उन्होंने किया है और सरो समाज के लिए जो किया है वो वास्तों में काबिले तारीफ है मैं भेंजी का भी हर अभार पर कट करता हूँ कि समय समय पर जब मुझे भेन जी को पढ़ने का मौका मिलता है तो मैं उनकी लिखी गई किताब पढ़ता हूँ बहुत अच्छी किताबे उन्होंने लिखी है समाज के लिए और पढ़ते हैं तो बार-बार पढ़ने का मौका मिलता है साब कासी राम जी को बावा साब अमबेड कर जी को महतमा जोती भाफूले जी को माता सावित्री भाई फूले जी को जब भी पढ़ने का मोका मिलता है मैं पढ़ता हूँ और उदी के नक्से कदम पर चलने की कोशिस करता हूँ एक बार और मैं आपको बता दू एक बात कि बाबा साब डॉक्टर अंबेडकर जी साब कासी राम जी आज हमारे बीच में नहीं है लिकिन फिर भी हमारे दिलों में जिन्दा है उनका संगर्ष जिन्दा है आज भी उनकी विचारधारा जिन्दा है और जब तक ये विचारध पिरकर जी साब कासिराम जी के हमारे तमाम महापुरसों की विचारदार को हम नश्ट नहीं होने देंगे, हम कभी भी समीधान को समाप्त नहीं होने देंगे, हम बाबसाब की विचारदार को कभी समाप्त नहीं होने देंगे, देश के समीधान को हम कभी भी समाप्त नहीं होन लेकिन समाजी की संगर्स में हम कभी भी पीछे नहीं आटेंगे। लेकिन समाजी की संगर्स में हमेशा यूही बनाए रखियेगा। साथ्यों जो ये आपका संगर्स है ये वास्तों में काबिले तारीफ हो और ये कभी भी जाया नहीं जाएगा। लेकिन जो आपका प्यार जो है वो होसला देता है मुझे ये संगर्स करने के लिए हमेशा मुझे ततपर रहने के लिए प्रभावित करता है। कुछ साथियों के कमेंट मैं बीच में पढ़नी पाया हूं और नहीं पढ़े हैं मैंने अपनी बात कही है। जितने साथि जुड़े हैं इस लाइव वीडियो से सभी को जैभीम अभिवादन करता हूं और सभी का जैभीम अभिवादन स्विकार करता हूं। कुछ साथी कह रहे हैं भाई साब अपना नंबर दे दीजिएगा तो मेरे साथियों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरा नंबर परसनली मेसेंजर में जाकरके ले लीजिएगा आपको परसनली नंबर प्रोवाइड करा दिया जाएगा क्योंकि मैं ओपनली नहीं बोल सकता ड काम भी प्रभावित होता है और मेंटली हरास्मेंट भी काफी जादा होती है इसलिए प्लीज मेरी रिक्वेस्ट आप से कि आप मेसेंजर में जाकरके कॉंटेक्ट नंबर ले लीजिएगा जितने साथी जुड़े आप सभी को एक बार फिर दिल से शिल्यूट जैभीम जै